नमस्ते, अभिवादन आपका Innocent Investor के इस नए वीडियो में आपके लिए डिस्क्लेमर। दोस्तों बात करेंगे DCB BANK की। आप वीडियो लाइक कर लिया कीजिए, क्योंकि आप लोग वीडियो लाइक नहीं करते हो तो पता नहीं चलता कि किस तरीके की वीडियो आप लोगों को पसंद आती है। अगर पसंद आती है तो लाइक कर दिया कीजिए। DCB BANK की बात इसलिए हो रही है क्योंकि ये बैंक हमारे portfolio का भी हिस्सा था और आपको अगर याद हो तो जब आपने इसको portfolio में डाला था उसके बाद मैंने प्रॉफिट बुकिंग की भी बात की थी, 90% प्रॉफिट बुकिंग की। जो लोग शुरुआत से जुड़े होंगे उनको पता होगा। ये portfolio हमने लिया था दिवाली के आसपास, ठीक है, 14 नवंबर के आसपास, और उसके बाद ये जो है बहुत ही बेहतरीन रिटर्न हमको दिया था, ठीक। लेकिन फिर से उसी रेट के आसपास आया था और यहाँ पर मैंने आप लोगों को बाइंग रिकमेंडेशन तो नहीं दी, लेकिन जिन लोगों ने भी यहाँ पर खरीदा उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट्स हैं। रिजल्ट का छोटा सा एनालिसिस आपको देंगे, लेकिन उससे पहले कुछ बातें आपसे करनी है। जो ये ब्रोकरिंग ब्रोकिंग एजेंसीज होती हैं, इनकी तरफ से कुछ टारगेट्स वगैरह आए हैं। इस डेटा के लिए इकोनॉमिक टाइम्स को पूरा साभार, उन्हीं के माध्यम से ये डेटा आपके लिए अवेलेबल करा गया है, तो उनको बहुत बहुत धन्यवाद। अभी बहुत ध्यान दीजिएगा, EMKAY GLOBAL कह रहा है कि हम पचहत्तर रुपये का टारगेट दे रहे हैं DCB BANK पे। अभी कहाँ ट्रेड कर रहा है? तिरानवे रुपये पर, ठीक है। और मोतीलाल ओसवाल भी कह रहे हैं कि हम सौ रुपये का टारगेट दे रहे हैं, जो कि कुछ बहुत बड़ा टारगेट है नहीं, क्योंकि सात आठ परसेंट का टारगेट वो भी एक साल के लिए तो कुछ खास होता नहीं है। EMKAY GLOBAL वालों के पास बहुत कारण है नेगेटिव बताने के, मैं भी आपको समझाऊंगा। लेकिन मोतीलाल ओसवाल वाले कुछ चीज़ें कह रहे हैं। ऑपरेटिंग परफॉर्मेंस मैं बिल्कुल इस चीज़ से एग्री करता हूँ। हायर इंटरेस्ट रिवर्सल्स का मतलब ये है कि धन आ तो रहा है, काला धन नहीं, धन आ तो रहा है लेकिन चला भी जा रहा है, ठीक है। और देखो, कोई भी बैंक होता है तो उसके लिए सबसे बड़ी इनकम इंटरेस्ट इनकम होती है और सबसे बड़ा खर्चा interest income sorry interest expansion का खर्चा होता है, इंटरेस्ट एक्सपेंडेड का खर्चा होता है, ठीक। तो ओवरऑल सिचुएशन इस बैंक के लिए क्या सही है क्या नहीं है उसको हम समझेंगे। लेकिन मोतीलाल ओसवाल इसलिए सौ रुपये का टारगेट दे रहे हैं, कह रहे हैं यहीं का यहीं रहने वाला है बैंक, अंडर प्रेशर रहेंगी ग्रोथ वाली चीज़ें, ऑपरेटिंग परफॉर्मेंस ठीक ठाक नहीं रहेगी। अन्य चीज़ें हैं हम डिस्कस करते, लेकिन वीडियो छोटी रखनी है और कुछ बातें भी आपको बतानी है। आज देखिए ये स्टॉक सौ रुपये पे आ गया, ठीक है। अब ये मत कहिएगा कि मोतीलाल ओसवाल ने बोला इसलिए ये आ गया, क्योंकि EMKAY GLOBAL ने बोला था पचहत्तर रुपये का भी टारगेट। कोई बात नहीं, आप बोलने दीजिए जिसको जो बोलना है। वॉल्यूम आप देख रहे हैं कितना बेहतरीन हुआ है। ये लेवल क्यों लेने लायक था वो आप यहीं से जाकर क्रॉस चेक कर सकते हो, जब हम नवंबर में इसको खरीदे थे और उसके बाद ये बढ़िया परफॉर्मेंस दिया था। इसके अलावा भी कुछ बैंक्स हमने आपको खरीदने की सलाह दी है पिछले कुछ दिनों में, जिनकी साइज छोटी है, बाकी बड़े बैंकों को तो आप खरीद ही सकते हो। अब क्या है, हमको यहाँ पर खतरा जो मोल मिल रहा है, मतलब जो हम खतरा मोल ले रहे हैं, क्या वो डिजर्व करता है बैंक या कोई बैंकिंग स्टॉक कि हम इतना खतरा लेकर के इसमें अपनी पोजीशन बनाकर रखें? उसी पे डिस्कशन होगा, लेकिन उससे पहले हम स्टॉक्स भी डिस्कस करेंगे। रिजल्ट को एक बार देख लेते हैं।
ऊपर ऊपर की निगाहों से, ठीक है। मैं इंटरेस्ट अर्न्ड और इंटरेस्ट का खर्चा इस पे आपको फोकस कराना चाहता हूँ। देख रहे हैं ये नेक टू नेक है, मतलब इंटरेस्ट का खर्चा कम तो हुआ है लेकिन उस लेवल का नहीं कम हुआ। 526 करोड़ बैंक ने खर्च किया 534 के मुकाबले, कमाई कम हो गई, 870 से 840 भी नहीं आ पाया, कमाई 30 करोड़ कम हुई और खर्चा सिर्फ 8 करोड़ कम हुआ। तो आप समझ रहे हैं मोतीलाल ओसवाल इसकी बात कर रहे थे। लेकिन अगर हम सिंपली सब चीज़ों को जोड़ जाड़ के देखें तो है क्या, ओवरऑल टोटल इनकम, जो टोटल इनकम है वो लगातार घट रही है, मतलब ऑपरेशन बैंक का ढंग से हो नहीं पा रहा है, ग्रोथ ये ढंग से कर नहीं पा रहे हैं। और अगर एम्प्लॉय कॉस्ट की बात करोगे ये उसको भी मिटिगेट कर नहीं सकते, ठीक है। अब डायरेक्ट आप देख सकते हो कि खर्चा लगभग लगभग इनका उतना ही रह जाता है, तो टोटल जो इनका खर्चा हो जाता है प्रोविजनिंग को हटा करके वो नेक टू नेक रह जाता है। कमाई बढ़े ना बढ़े खर्चा उतना ही रह गया, तो क्या कर सकते हो ऐसे बैंक को तो आपको portfolio से बाहर निकाल देना चाहिए। लेकिन अब बात आती है मैनेजमेंट की कमेंट्री की, ओवरऑल सिचुएशन की, एनपीए वगैरह की, तो उसको भी हम देख लेते हैं। लेकिन उससे पहले मैं आपको प्रोविजनिंग दिखाना चाहता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं 100 करोड़ रुपए इस बार बैंक ने निकाले, जो कि बहुत कम है जस्ट पिछले क्वार्टर से, पिछले साल के इस क्वार्टर से, ठीक है। 18 करोड़ 50 करोड़ रुपए सीधे इन्होंने कम कर दिया। और इसी के कारण बैंक जो है आपको ठीक ठाक ऑपरेशनल परफॉर्मेंस, मतलब जो ऑन पेपर कम से कम हमको सही दिखाई दे ये चीज़। हाँ, जैसे कि हम देखते हैं ना बैंक कमाई कितना किया, ढाई रुपए एक शेयर के पीछे, ढाई रुपए एक शेयर के पीछे, और तीन रुपए जस्ट पिछले क्वार्टर में, पिछले साल के इस क्वार्टर में दो रुपए बीस पैसे। यहाँ से यहाँ पर हमको ग्रोथ भले दिखाई दे रही हो, यहाँ से यहाँ पर हमको एग्जेंट भले दिखाई दे रहा हो, लेकिन इसके पीछे दर्दनाक कहानियाँ तो हैं। तो हम क्या कर सकते हैं, क्या ऐसे बैंकों से हमको बच के रहना चाहिए, अवॉइड कर देना चाहिए, उस पर भी हम डिस्कस करेंगे। लेकिन जो इस बैंक के लिए सबसे अच्छी चीज़ मुझे लगती है, देखो सबकी कंडीशनिंग अपने तरीके से हैंडल हो सकती है। ये बैंक रिस्क तो लेता है, लेकिन जो अन्य छोटे बैंक्स हैं उनसे थोड़ा सा यहाँ पर जो बिजनेस मॉडल है वो मुझे परफेक्ट लगता है, इसलिए मुझे ये बैंक पसंद है। और कुछ और बैंकों की अभी हम बात कर लेते हैं, लेकिन उससे पहले यहाँ पर आप देखिए ग्रॉस एनपीए बढ़ गया है, नेट एनपीए बढ़ गया है और तीन गुना चार गुना बढ़ गया है, ठीक है, चार गुना नेट एनपीए बढ़ा है और ग्रॉस एनपीए भी आप देख लीजिए दुगना हो गया है, ग्रॉस दुगना हो गया, नेट एनपीए चार गुना बढ़ गया। नेट एनपीए बढ़ने का एग्जैक्ट कारण यही है कि इन्होंने प्रोविजनिंग कम की, वो प्रॉफिट्स दिखाने के लिए। तो क्या रिजल्ट सच में बुरा है? जी हाँ, रिजल्ट बुरा है, और ऐसा हम नहीं कह सकते कि रिजल्ट बहुत बुरा है, लेकिन रिजल्ट बुरा है। अब हमको इसमें इस बुरे रिजल्ट से क्या निकालना चाहिए? अगर रिजल्ट इतना ही बुरा है तो स्टॉक क्यों भाग रहा है? तो भाई जितना गिर गया था रिजल्ट इतना भी बुरा नहीं है। मतलब अगर हम अन्य बैंकों के कंपेरिजन में जो इन्हीं के आसपास की वैल्यूएशन पे ट्रेड करते हैं, और याद रखिएगा डायरेक्ट आप बैंक टू बैंक कंपैरिजन नहीं कर सकते हो। कुछ बैंक रिटेल सेगमेंट में डील करते हैं, कुछ प्रोफेशनल सेगमेंट में डील करते हैं, कुछ केवल बिजनेसेस में पैसा लगाते हैं, मतलब ज़्यादा कैटेगरी उनकी उसमें होती है। तो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर जो होता है ना परसेंटेज टर्म्स में एलोकेशन है वो बड़ा परफेक्ट है। ये जो मोमेंटम आया, मैं इस चीज़ से बिल्कुल एग्री करता हूं कि यहाँ पर इसको सस्टेन करने में दिक्कत हो सकती है जब तक ये सौ रुपये को टेक्निकल लेवल्स पे पार ना कर जाए। सौ लेवल, सौ का लेवल इसके लिए बड़ा इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है, उसको पार करने दीजिएगा तभी यहाँ पर फ्रेश ट्रेड लीजिएगा। इसीलिए मैंने आपको यहाँ पर बोला कि जिनके पास है वो ठीक ठाक गेन्स पा चुके हैं, आठ दस परसेंट वो एग्जिट कर जाएँ। अब क्या ऐसे बैंकों में बने रहना चाहिए ये बताऊंगा, लेकिन उससे पहले मैं आपको अन्य बैंकों के नाम बता देना चाहता हूँ जो रिसेंट डेज में मैंने आपको खरीदने के लिए बोला था। IDFC FIRST BANK, ये हमारे 26 जनवरी का portfolio का हिस्सा था, यहाँ कहीं हमने खरीदा था। FEDERAL BANK, ये आ, हमारा स्मॉल कैप में था क्या? हाँ, वैलेंटाइन portfolio का हिस्सा था, ये फरवरी में हमने खरीदा था, यहाँ कहीं, जी हाँ, यहाँ कहीं हमने खरीदा था इसको। उसके बाद ये गिरावट दिखाया है, हमारे portfolio लगभग लगभग फ्लैट आ चुका है, मोमेंटम ये बढ़िया दिखा चुका है। मुझे एग्जैक्टली याद नहीं है, शायद वैलेंटाइन का ही हिस्सा था, जो होगा मैं आगे अपडेट करूंगा। मैं आपको सिर्फ स्टॉक्स बता रहा हूँ। FEDERAL BANK हो गया, IDBI BANK, ये किसी portfolio का हिस्सा है, मैंने आपको डायरेक्टली बताया था यहाँ पर खरीदारी करने के लिए नीचे के लेवल्स पे। और इसके अलावा आईडीबीआई के अलावा CUB, सिटी यूनियन बैंक, ये भी फ्लैट ही है जहाँ पर हमने लिया था। अब इन बैंकों की बात हमने क्यों की? अगर आप देखोगे तो हमारे बहुत से स्टॉक्स बहुत अच्छा परफॉर्म किए हैं, लेकिन बैंकिंग सेक्टर सच में परफॉर्म नहीं कर पाया है। आप देखेंगे डीसीबी भले भागा, लेकिन जो बहुत लॉन्ग टर्म के लिए लिया है उसको फिर से वही रेट मिल रहा है, जबकि मैंने यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग की सलाह दी थी। IDFC FIRST BANK में भी आपको मैंने प्रॉफिट बुकिंग की सलाह दी थी, ये गिरा है। अब सोचिए कि बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस है नहीं, यहाँ से पचास रुपये से पचपन रुपये पे कुछ दस परसेंट की परफॉर्मेंस है, और वही डीसीबी का भी हाल है कि दस परसेंट के आसपास ये ऊपर है जहाँ पर हमने खरीदा है। FEDERAL BANK लगभग लगभग फ्लैट है, आईडीबीआई यहाँ पर रिटर्न मिला है पर ये portfolio का हिस्सा है नहीं। सिटी यूनियन बैंक भी लगभग लगभग जहाँ पर हमने खरीदा वहाँ पर ये फ्लैट ही है, छब्बीस जनवरी, हाँ जी हाँ, ये लगभग लगभग फ्लैट है। अब ऐसे केसेस में हमको करना क्या चाहिए, क्या करना चाहिए, क्या यहाँ पर बेस्ट पॉसिबल चारा क्या है, क्या हम इन बैंकों को अवॉइड कर जाएं या जो एलोकेशन है हमारा वो कम कर जाएं। तो पहली चीज़ मैं आपको बता देना चाहता हूँ, यहाँ पर अभी एवरेज करने के चक्कर में आप पड़िएगा नहीं। बैंकिंग स्टॉक अगर स्मॉल कैप के हैं, छोटे हैं, मिड कैप के हैं, तो वहाँ पर अगर कोई गिरावट आती है तो एवरेज मत कीजिए, क्योंकि वो जो एनपीए है उस उन लोगों का वो किस तरीके से हैंडल करेंगे हमको आपको नहीं पता, और चैलेंजिंग टाइम्स में ही उनकी फिर से अग्नि परीक्षा होगी। हम किसी भी स्टॉक को सिर्फ इस बेस पे नहीं खरीद सकते कि उनका मैनेजमेंट पीछे बहुत अच्छा काम किया है तो आगे भी करेगा। पीछे बहुत अच्छा काम किया है तो आगे करने की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है, लेकिन ऐसा नहीं है कि आगे बहुत अच्छा काम करेगा मैनेजमेंट। तो हमको रीचेक करना होगा, रिविजिट करना होगा अपनी पोजीशंस पे। जैसा कि आप देख रहे हो जो इनके ब्रोकर्स हैं, अलग-अलग ब्रोकर्स, कोई सौ का टारगेट दे रहा है, कोई पचहत्तर का दे रहा है। अब सोचिए कि यहाँ पर भी पढ़े लिखे लोग बैठे हैं, यहाँ पर भी पढ़े लिखे लोग बैठे हैं, यहाँ पर भी लोग कहते होंगे कि मुझसे ज़्यादा दिमाग किसी के पास है नहीं, यहाँ पर भी लोग कहते होंगे मुझसे ज़्यादा दिमाग किसी के पास है नहीं। अब आप EMKAY GLOBAL और मोतीलाल ओसवाल में साइज़ की बात करोगे, एक्सपीरियंस की बात करोगे, तो मोतीलाल ओसवाल वाले कहेंगे हम इसमें जीत रहे हैं, EMKAY GLOBAL वाले कहेंगे हम युवा पीढ़ी हैं, हम अलग तरीके से काम कर रहे हैं, हमारा बिजनेस मॉडल अलग है, हम रिस्क पे काफ़ी सारे एनालिसिस करते हैं। तो आप सोचिए कि जब इन लोगों में इतनी कन्फ्यूजन है, 25% का सीधे डिफरेंस 100 रुपये से 75 रुपये का है, और 25% बहुत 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 बड़ा नंबर होता है अगर हम रिसर्च पे बात करें तो। तो इतना बड़ा डिफरेंस आने का मतलब क्या है कि यहाँ पर कुछ ऐसे फैक्टर्स हैं जिनको हम आप सिर्फ अपने दिमाग में बिठाकर उस पर डिसीजन ले सकते हैं। तो ओवरऑल सिचुएशन हमारे सामने क्या रही, लोग कंफ्यूज ना हो इसलिए मैं आपको सिंपली क्या समझाना चाहता हूँ कि स्मॉल बैंक्स में ना तो फ्रेश खरीदारी ना तो फ्रेश एवरेज करने का मौका है आपके पास। भले आपको वही रेट मिल रहा हो, यहाँ पर मैंने आपको कोई खरीदने की इसीलिए सलाह नहीं दी क्योंकि यहाँ पर मुझे एवरेज करना पसंद नहीं आया। मैंने जहाँ पर लिया मुझे बहुत ज़्यादा उम्मीद थी कि स्टॉक परफॉर्म करेगा अपर लेवल्स पे, जैसे कि HDFC BANK हो गया, कोटक बैंक हो गया, एक छोटी सी रेंज बनाएगा, जैसे कि 110, 112 के आसपास अगर ये कंसोलिडेट कर रहा होता मैं खुश रहता, लेकिन ये ज़्यादा गिर गया और रिजल्ट से पहले ज़्यादा गिर गया, इसीलिए ये मोमेंटम भी आया है। क्या DCB BANK मेरी पसंदीदा लिस्ट से बाहर हो गया? नहीं। जब भी मुझे वॉल्यूम के हिसाब से, कैंडल के हिसाब से अच्छा रेट मिलेगा, मैं फिर से इसमें एंट्री लेने की बात सोचूंगा। पसंद से बाहर नहीं हुआ है। पोर्टफोलियो में मैंने कुछ पार्शियल प्रॉफिट बुकिंग की हुई है, दोबारा मैंने खरीदा नहीं, पोर्टफोलियो का हिस्सा है, यह आपके लिए डिस्क्लेमर भी है। आपको क्या करना है, आपको स्मार्ट डिसीजन ही लेना पड़ेगा। आपको पता है कि अगर आपको इन सब जो ट्रेंड्स बनते हैं ना, ऊपर गया फिर से नीचे आया फिर से ऊपर जा रहा है, इससे बचना है तो बहुत लॉन्ग टर्म के बारे में सोचना पड़ेगा, 3 5 10 साल, और उससे पहले का सोचते हो तो आपको स्विंग ट्रेडिंग के बारे में सोचना पड़ेगा। जो शॉर्ट टर्म रिस्क हैं, रिस्क हैं उनको मैनेज करना पड़ेगा। जैसे कि अभी कोविड है, कोविड से सबसे ज़्यादा डेंट छोटे बैंकों को पड़ सकता है, खासकर बैंकिंग सेक्टर को पड़ने वाला है, उसी हिसाब से आपको एडजस्टमेंट करना है। तो मैं यहाँ पर आपको साफ-साफ सलाह ये दे रहा हूँ कि ना फ्रेश खरीदारी कीजिए ना फ्रेश एवरेज कीजिए, खासकर छोटे बैंकों में। मैंने जितने भी बैंकों के नाम आपको बताए, इन सभी में आपको कोई भी फ्रेश खरीदारी, कोई भी फ्रेश एवरेज करने की बात मैं आपको बिल्कुल इग्नोर कर रहा हूँ। अगर कुछ खरीदना ही है इस वक्त, बैंकिंग ही खरीदना है, तो छोटे सरकारी बैंकों में आप घुस जाओगे तो वो ज़्यादा बेटर रहेगा। लेकिन वो भी आ, अगर भाग चुके हों तो वहाँ पर भी आपको इंतजार ही करना है। एक बेटर लेवल आप ढूंढा कीजिए, नहीं तो एसबीआई में मैं बोलूँगा कि भाई यहाँ पर मत खरीदो, आ, फिर ऊंचे ऊंचे टारगेट दिए, दिए जाएंगे। 400 के लेवल पे भले मैं बोलूँ मत खरीदो, 1000 के टारगेट आपको दिए जाएंगे, भले बेवकूफ़ बना रहे हों, और फिर जब वो 350 आएगा तो वहाँ पर लेने के लिए कोई खड़ा नहीं होगा। ऐसा मत कीजिएगा, कैश बचा कर रखोगे। अगर बैंकिंग स्टॉक ही खरीदना है तो बहुत बेहतर अपॉर्चुनिटीज़ आपको आने वाले समय में मिलेंगी। I hope so कि ऐसा हो, और जिनके पास स्टॉक हो उनको नुकसान ना हो, तो वो अपने हिसाब से स्मार्ट डिसीजन लेते रहें। स्मार्ट एसआईपी वाली वीडियो देख लीजिएगा, आपको ज़्यादा हेल्प हो पाएगी। तो वीडियो पसंद आई तो लाइक कर देना। I hope मैंने आपकी, आपकी जो कन्फ्यूजन थी उसको क्लियर कर दी। और इस डेटा को डिस्कस करने के लिए हमारे एक यूज़र ने बोला था कि भैया इस पर ज़रा सा एनालिसिस दे दीजिए, क्योंकि कोई सौ का टारगेट दे रहा है, कोई पचा पचहत्तर का दे रहा है, हमारे portfolio में है, हम क्या करें। अब वो बंदा इस रन में पार्टिसिपेट नहीं कर पाया डीसीबी में, मतलब कि यहाँ पर वो प्रॉफिट नहीं बुक कर पाया। अभी उसके बाद मैंने उसको सिंपल सी सलाह दी कि एक बार ये सौ जब तक ना पार करे तब तक आप एकदम नज़र बना कर रखो, कोई ट्रेंड चेंज होता है इंट्राडे सेटअप पे तुरंत आप एग्जिट कर जाओ। अगर आपको रुके रहना है तो फिर इंतजार करना है सौ के लेवल को पार करते हुए, और ये नहीं कि सौ के ऊपर निकलते ही खरीद लो एकदम जी भर के, नहीं, मैं ये कह ही नहीं रहा हूँ। आपको ट्रेंड पे ही ट्रेड लेना है, स्विंग ट्रेड लेना है। इन्वेस्टमेंट के लिए मैंने आपको साफ साफ मना कर दिया है। बाकी आप अपने हिसाब से रिस्क मैनेज कीजिए, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से सलाह लीजिए, अपनी रिसर्च करके ही ट्रेड लीजिए। हम मिलेंगे फिर से, कोई सवाल सुझाव तो नीचे तो नीचे बताइएगा। मिलेंगे फिर से, नमस्कार।